इस वीडियो में प्रश्न छह का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, आकृति इतना में यदि त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम त्रिभुज ए सी डी है तो दर्शाइए कि त्रिभुज ए डी ई समरूप त्रिभुज ए बी सी है। देखिए इस प्रश्न में दिया हुआ है त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम त्रिभुज ए सी डी, ठीक है, ये दो त्रिभुज सर्वांगसम दिया हुआ है, दर्शाना है यानी दिखाना है त्रिभुज ए डी ई समरूप त्रिभुज ए बी सी, ये दोनों त्रिभुज समरूप है, ये दिखाना है यानी सिद्ध करके दिखाना है। तो देखिए इसको हल करते हैं। प्रमाण, प्रमाण अथवा उपपत्ति लिख सकते हैं, ठीक है, चाहे इसको भी नहीं लिखेंगे आप डायरेक्ट हल भी लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, आप हल लिख के बना सकते हैं। तो देखिए त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम त्रिभुज ए सी डी, ये प्रश्न में दिया है, ठीक है। तो देखिए इसलिए हम लिख सकते हैं, देखिए ए बी बराबर ए सी। देखिए सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होता है यानी संगत भुजाएं बराबर होता है। तो देखिए संगत भुजाएं कैसे चेक करते हैं, जैसे पहले दो अक्षर से बनने वाले भुजा ए बी, तो इसका देखिए पहले दो अक्षर से बनने वाला भुजा होना चाहिए ए सी, ठीक है। अब यहाँ कारण देंगे सी पी सी टी, ठीक है, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होता है, इसको शॉर्ट में लिखते हैं C P C T, corresponding parts of congruent triangle, ठीक है। तथा अब देखिए इसको लेंगे पहले और अंतिम अक्षर से बनने वाले भुजा, देखिए ए ई, तो यहाँ भी देखिए पहले और अंतिम अक्षर से बनने वाले भुजा ए डी, ठीक है, ये भी कहाँ से बराबर होगा, इसका भी कारण देंगे सी पी सी टी, ठीक है। देखिए आप कहेंगे बी ई बराबर सी डी भी होगा, होगा, लेकिन इसका जरूरत नहीं इसलिए इसको नहीं लिखें, ठीक है। तो देखिए ए ई बराबर ए डी, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको इधर कर देंगे ए डी बराबर ए ई, उससे कोई दिक्कत नहीं है। जैसे देखिए पहले प्रश्न में बता चुके हैं, जैसे देखिए x बराबर पाँच लिखें, ठीक है, देखिए x बराबर पाँच लिखें या पाँच बराबर x लिखें, बात तो एक ही है। उसी प्रकार इसको इधर कर दिए, ऐसे क्यों किए ये आगे आपको पता लग जाएगा। देखिए इसको बोल देते हैं समीकरण एक और इसको बोल देते हैं समीकरण दो। अब देखिए समीकरण दो को समीकरण एक से।
भाग करने पर। देखिए समीकरण दो से समीकरण दो को, यानी देखिए समीकरण दो को समीकरण एक से भाग देंगे, समीकरण दो को समीकरण एक से भाग करने पर क्या होगा, देखिए समीकरण दो में क्या है ए डी, तो यहाँ देखिए समीकरण एक के बाएं, देखिए बायां साइड में ए डी है तो यहाँ क्या है ए बी, तो यहाँ लिखेंगे ए बी, और यहाँ देखिए यहाँ क्या है ए ई, ठीक है, इसके देखिए दाहिना साइड में क्या है ए सी। तो देखिए समीकरण दो को समीकरण एक से भाग करने पर इतना प्राप्त हो रहा है। देखिए इसको बोल देते हैं समीकरण तीन, ठीक है। देखिए अब, अब देखिए सिद्ध क्या करना है, यानी त्रिभुज ए डी ई समरूप त्रिभुज ए बी सी। देखिए त्रिभुज ए डी ई समरूप त्रिभुज ए बी सी, ये सिद्ध करना है। तो इसमें देखते हैं कौन सा नियम लगेगा, इतना तथा त्रिभुज ए बी सी में, इसमें देखिए, देखिए ये कौन उभयनिष्ठ है, देखिए कौन ए, ये दोनों में आ रहा है, ठीक है, कौन ए, या इसका नाम दे देते हैं एक मान लेते हैं, ठीक है, चाहे आप ए भी लिख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए कौन एक बराबर कौन एक, ये दोनों त्रिभुज में आ रहा है। देखिए देखिए त्रिभुज ए डी ई और ए बी सी दोनों में ये कौन ए आ रहा है, ठीक है, इसको कौन एक नाम दे दिए, आप चाहे तो ए भी लिखें कोई दिक्कत नहीं है। तो कौन एक बराबर एक, इसको बोल दिए, ये क्या है उभयनिष्ठ है, कॉमन है, ठीक है। तथा देखिए ए डी बट्टा ए बी बराबर ए ई बट्टा ए सी, ये कहाँ से, इसका भी कारण दे देंगे समीकरण तीन से। ये चीज कहाँ से लिखें, समीकरण तीन से लिखें, ठीक है। तो देखिए, देखिए आकृति, देखिए ए डी बट्टा, देखिए ए डी बट्टा ए बी यानी ये भुजा और देखिए ए बी, इसका अनुपात ए ई बट्टा ए सी, ठीक है। देखिए ये संगत भुजा है, देखिए ए डी और ए बी, ठीक है, और ए ई और ए सी ये संगत भुजा। तो देखिए संगत, दोनों संगत भुजाएं समान अनुपात में है और ये बीच वाला कोण बराबर है, ठीक है। तो देखिए दोनों त्रिभुज समरूप हो जाता है, किस नियम से, यहाँ लिखेंगे देखिए अतः त्रिभुज ए डी ई समरूप है त्रिभुज ए बी सी के, किस नियम से, तो यहाँ लिख देंगे एस ए एस, ठीक है, एंगल साइड एंगल समरूपता समरूपता कसौटी, यहाँ कारण लिख दिए, यानी एंगल साइड एंगल, यानी देखिए दो संगत भुजाएं समानुपात में और ये बीच वाला कौन क्या बताएं, देखिए जैसे यहाँ बताएं आकृति, देखिए देखिए ये संगत भुजा है और ये संगत भुजा है, यानी ए डी और ए बी और ए ई, ए ई और ए सी, ये संगत, ये संगत भुजाएं समान अनुपात में और ये बीच वाला कोण बराबर है, ठीक है, इसलिए दोनों त्रिभुज एस ए एस समरूपता कसौटी से समरूप हो जाता है, ठीक है, हेंस प्रूव्ड, इसलिए सिद्ध हुआ, ठीक है। वीडियो अंत करते हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें।